बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स तक में। बात करेंगे इंडिया इंग्लैंड के बीच दूसरे टेस्ट मैच के बारे में और ये मुकाबला होगा Vizag में, Visakhapatnam में ये मुकाबला होगा। और Visakhapatnam में इससे पहले इंडिया और इंग्लैंड एक ही बार आमने सामने हुए हैं और वहां पर इंडिया ने बड़ी आसानी से जीत दर्ज कर ली थी, बड़ी जीत दर्ज करी थी। ऐसे में इंडिया का रिकॉर्ड क्या कहता है Visakhapatnam में, वो देखेंगे एक बार। टेस्ट मैच में इंडिया कैसा परफॉर्म करती है इस मैदान में और इसके साथ ही टीम इंडिया के कप्तान को ये मैदान कितना सूट करता है, क्योंकि आप जब रिकॉर्ड देखेंगे Rohit Sharma का तो आप कहेंगे कि भाई वैसा प्रदर्शन कर गए ना Rohit Sharma, तो टीम इंडिया को जीतने से कोई नहीं रोक सकता। और इंग्लैंड के दो बड़े खिलाड़ी जो इस मैदान में पहले भी खेले हैं उनके परफॉर्मेंस पर भी नजर डालेंगे कि कौन सा खिलाड़ी इस मैदान में क्या करके गया है और ये मैदान किसे रास आता है। तो सबसे पहले हम एक बार इंडिया का रिकॉर्ड देख लेते हैं टेस्ट क्रिकेट में इस मैदान में। तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे दो ही मुकाबले खेले हैं इस मैदान में टीम इंडिया ने और दो में जीत मिली है, जिसमें एक इंग्लैंड के खिलाफ खेला था और वहां पर टीम इंडिया जीती थी। तो एक बार अब हम देखते हैं उस मुकाबले के ऊपर नजर डालते हैं जिसमें इंडिया और इंग्लैंड आमने सामने थे। ये उसका स्कोर कार्ड आपके सामने है सारा। ये सेकंड टेस्ट था उस सीरीज का, Visakhapatnam में 17 नवंबर 2016 का मुकाबला शुरू हुआ था। इंडिया ने वहां पर पहली पारी में 455 रन ठोके थे, इंग्लैंड को पहली पारी में 255 रनों पर आउट कर दिया था ऑल आउट, और 204 दूसरी पारी में बनाए और इंग्लैंड को दूसरी पारी में एक रनों पर समेट दिया और इंडिया उस मुकाबले को 246 रन के रनों के भारी भरकम अंतर से जीता था। प्लेयर ऑफ द मैच रहे थे उस समय विराट कोहली। इनको मिस करेगी टीम इंडिया, क्योंकि विराट कोहली का ना होना टीम इंडिया के लिए पहले टेस्ट में भी परेशानी वाला रहा। टीम इंडिया के लिए पहले टेस्ट में विराट कोहली नहीं खेले तो हमने देखा कि बैटिंग में कितनी जरूरत पड़ी। तो उस मुकाबले में विराट कोहली ने एक सौ सड़सठ बनाए थे पहली पारी में और इक्यासी बनाए थे दूसरी पारी में। तो टीम इंडिया को रास आता है ये मैदान, विराट कोहली को भी ज़्यादा रास आता है, लेकिन अब विराट कोहली नहीं है तो क्या किया जा सकता है? किया ये जा सकता है कि टीम इंडिया के पास है अपने कप्तान Rohit Sharma. एक बार Rohit Sharma का हम परफॉर्मेंस देखेंगे इस मैदान पर, उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो एक ही मुकाबला खेले हैं इस मैदान पर Rohit Sharma. इस मुकाबले में एक मैच में उन्होंने 303 रन ठोक दिए थे और आप एवरेज देखें तो एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच शून्य का दो हंड्रेड एक सौ छिहत्तर बेस्ट, यानी कि मैच की दोनों पारियों में Rohit Sharma ने वहां पर जबरदस्त सेंचुरी जड़ी थी। पहली पारी में एक सौ छिहत्तर रन ठोके थे, दूसरी पारी में भी उन्होंने एक सेंचुरी लगाई थी। और Rohit Sharma ने तब नया नया टेस्ट क्रिकेट में ओपनिंग करना शुरू किया था और ये ग्राउंड उनको बड़ा रास आया। यहाँ से उन्होंने अपने करियर को एक अलग उड़ान दी as a opener test cricket में। और Rohit Sharma one day T twenty में तो बहुत कुछ अचीव कर चुके थे एज अ ओपनर, लेकिन टेस्ट क्रिकेट में इस मैदान ने बहुत मदद की उनके करियर को आगे बढ़ाने में। यहाँ पर उन्होंने रन बनाए, यानी कि अगर Rohit Sharma इस मैदान में जाकर फिर से ऐसा ही प्रदर्शन करते हैं ना, या इससे कह लो थोड़ा हल्का भी करेंगे, जैसे एक मैच में उन्होंने 303 रन ठोक दिए, अगर थोड़ा हल्का भी इससे कर दे तो Rohit Sharma को कोई नहीं रोक सकता और Team India को जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो अब हमें Rohit Sharma से इसी तरीके की परफॉर्मेंस चाहिए। अब Rohit Sharma से आपको उस तरीके का स्टार्ट नहीं चाहिए, आप चाहिए आपको Rohit Sharma से बड़ी इनिंग जो Rohit Sharma करते आ रहे थे। तो Rohit Sharma को बड़ा सूट करता है ये मैदान। अब आगे बढ़ते हैं, Team India के एक और खिलाड़ी के ऊपर नजर डालते हैं, क्योंकि सीनियर खिलाड़ी यहाँ ज्यादा है नहीं। के एल राहुल वो यहाँ खेले थे तो वो दूसरे Test मैच का हिस्सा ही नहीं है, रविंद्र जडेजा हिस्सा ही नहीं है, तो फिर उनके बारे में बात नहीं करेंगे, बात करेंगे उस खिलाड़ी के बारे में जो इस मैदान में दोबारा खेलने वाला है, यानी कि आर अश्विन। आर अश्विन ये Team India के सीनियर प्लेयर हैं और दो मैच में 16 विकेट निकाल चुके हैं ये Visakhapatnam के इस मैदान पर। उन्नीस दशमलव दो पाँच का उनका एवरेज है। फाइव विकेट एक इनिंग की ये दो बार ले चुके हैं, मतलब कि एक पारी में पांच विकेट झटकने का कारनामा ये दो बार कर चुके हैं और बेस्ट परफॉर्मेंस है इनका एक इनिंग में 145 रन देकर सात विकेट निकालना, तो इनको भी ये मैदान सूट करता है। तो इसी तरीके के प्रदर्शन की उम्मीद आर अश्विन से भी होगी इस ग्राउंड में। अब बात करते हैं हम इंग्लैंड के खिलाड़ी की तरफ, इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स की भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं जो रूट ने इस मैदान में क्या किया है। तो आप देख सकते हैं जो रूट का मेरे पीछे परफॉर्मेंस, एक मैच में 78 रन बनाए हैं उन्होंने इस मैदान में, उनतालीस का औसत, एक फिफ्टी तिरपन बेस्ट, यानी कि रन ठीक है एक फिफ्टी लगाई है, इनका उनतालीस का एवरेज है, लेकिन उतना बेहतरीन भी नहीं है यहाँ पर Visakhapatnam में इनका ये प्रदर्शन। तो Team India चाहेगी कि जो रूट को जैसे ही पहले मैच में आउट किया था वैसे ही इस मुकाबले में भी आउट कर दिया जाए जल्दी, क्योंकि जो रूट खतरनाक खिलाड़ी हो सकते हैं भारत के सामने इस मैदान में। तो जो रूट, अब बात करते हैं बेन स्टोक्स के बारे में। बेन स्टोक्स इस मैदान में एक फिफ्टी लगा चुके हैं। अगर आप उनका परफॉर्मेंस देखें तो बेन स्टोक्स इंग्लैंड के कप्तान एक मैच खेले हैं, यहाँ पर छिहत्तर रन बनाए हैं, तैंतीस का एवरेज है, एक फिफ्टी बेस्ट परफॉर्मेंस है सत्तर। तो इस खिलाड़ी को रोकना होगा Team India को किसी भी तरीके से, क्योंकि पिछले मैच में जो बेन स्टोक्स ने पहले इनिंग में हाफ सेंचुरी लगाई थी, जो पारी खेली थी, उसने इंग्लैंड को एक मोटिवेशन दिया खड़े होने का, और बाद में इंग्लैंड की टीम ने क्या किया आप देख सकते हैं। तो इस मैदान की बात करें तो Rohit Sharma को ये बड़ा मैदान सूट करता है और हर कोई अब चाह रहा है कि कैप्टन अपनी कैप्टनसी वाली इनिंग्स खेले, वो नॉक लगाए जो Team India को जीत दिलाए। अब ये Rohit Sharma से बड़े रन और इंडिया को यह मैदान सूट करता है। दो मैच खेले हैं इंडिया ने यहाँ पर, एक भी मैच हारा नहीं है, तो अब जीत की हैट्रिक लगानी है इसी मैदान में, क्योंकि अब सीरीज एक एक से बराबर भी यहाँ हो जाएगी और Team India को जब ही यहाँ से चैन आएगा, क्योंकि यहाँ से अगर Team India कोई गलती करती है तो फिर आगे सीरीज में आप फंस जाओगे। ये मुकाबला Team India को जीतना ही होगा, उसके बाद देखेंगे ये सीरीज किस तरीके से आगे जाती है। तो Visakhapatnam में क्या होगा क्या नहीं, ये तो दो तारीख से ही पता लगेगा कौन सी टीम कैसा परफॉर्मेंस देती है, और इसकी कवरेज आपको Sports Tak पर पूरी मिलेगी, एक एक अपडेट मिलेगी Visakhapatnam से आपको, और साथ ही देखेंगे किस तरीके का प्रदर्शन कप्तान Rohit Sharma देते हैं। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।